Good evening friend, welcome to my vlog. दोस्तों कैसे हो आप सब? Hope you all are well. दोस्तों आज मैं आप सबको इस वीडियो में बताऊंगी कि घर में कैसे आप wheat grass juice बना सकती हैं। Wheat grass juice यानी कि गेहूं के ज्वारे आप कैसे अपने ही घर में बना सकते हैं। पहले मैं आप सबको ये बता दूं कि wheat grass juice के फ़ायदे क्या हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। अगर आपको डाइजेशन की प्रॉब्लम है, जो ज़्यादातर लोगों का ही एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, उन लोगों के लिए ये wheat grass juice बहुत ही फ़ायदेमंद है। या फिर आप अगर कैंसर की बीमारी से परेशान हो या अगर आपको स्किन का प्रॉब्लम होता है तो उन लोगों के लिए भी ये wheat grass juice बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि wheat grass juice कैसे घर में बनाएंगे। जिस दिन आपको गेहूं को बोना है उससे पहले दिन रात को आपको ये व्हीट को पानी में भिगो के रखना है, यानी कि ओवरनाइट आपको इसको पानी में भिगो के रखना है। फिर दूसरे दिन सुबह इसका जो पानी है वो पानी आपको छान के फिर उसको एक सफ़ेद और फ्रेश कपड़े में बांध के हैंग करके रखना है उसको। देखिए, अगर आप ऐसे पाँच छः घंटे तक रख दोगे हैंग करके तो इसमें से देखिए गेहूं से जड़ें निकलना चालू हो गई है। तो अभी इसके लिए क्या करना है, मुझे मिट्टी तैयार करनी है। तो मिट्टी के लिए यहाँ पे मैंने सिंपल मिट्टी लिया हूँ, लेकिन उसके साथ मैंने अच्छे से खाद मिक्स करके रखी हूँ और थोड़ा सा बाली भी मिक्स करके रखी हूँ, ताकि जब आप पानी डालो गमले में तो पानी एक जगह पे ना रहे, चारों तरफ फैल जाए अच्छे से। पहले मिट्टी को ऐसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि मिट्टी के बड़े-बड़े दाने या पत्थर के टुकड़े ना रहे इसमें। मिट्टी अच्छे से तैयार हो जाए तो उसके बाद इसमें ऐसे गेहूं चारों तरफ फैला के डाल देना है। दोस्तों यहाँ पे मैं एक कप गेहूं डाली हूँ। आप सबको ये भी बता दूं कि अगर आपको डायबिटीज़ का बीमारी है तो उसमें भी एक गेहूं का जूस बहुत फ़ायदेमंद होता है। वैसे तो आप मार्केट से भी गेहूं का जूस खरीद सकते हो, लेकिन अगर आप घर में ही बना सकते हो तो मार्केट से क्यों लेना।
अब इसके ऊपर ऐसे धीरे धीरे मिट्टी जो मिक्स करके रखी हूँ, जो बाहर निकल के रखी हूँ, उस मिट्टी को ऐसे डाल दूँगी। पूरा जहाँ जहाँ पे आपने गेहूँ डाले हो सभी जगह पे ये मिट्टी से ढक देना है, सभी गेहूँ कवर करना है मिट्टी से। अभी इस पे ऐसे हल्के हाथों से पानी डाल देंगे। दोस्तों मिट्टी डालना टाइम ध्यान में रखना कि गमले पूरा भर के मिट्टी नहीं डालना है ताकि पानी अच्छे से ना डाल सको उसमें। अगर मिट्टी कम लगे तो ऊपर से और थोड़ा सा मिट्टी डाल दीजिए। अभी बीज बोने का प्रोसेस पूरा ख़त्म हो गया है। अभी इसको मैं रख दूँगी। इसको छः दिन तक, पाँच छः दिन में ही इसमें पौधा आना चालू हो जाएगा। इसको दोस्तों ज़्यादा धूप में भी नहीं रखना है और एकदम घर के अंदर भी नहीं रखना है। आप इसको खिड़की के अंदर या जहाँ पे हल्का हल्का धूप आए वहीं पे रख दीजिए। ऐसे धीरे धीरे गेहूँ के पौधे बढ़ते जा रहे हैं।
दोस्तों ध्यान रखना, जब भी आप इसमें पानी डालोगे, डेली पानी डालना है, लेकिन एकदम बहुत ज़्यादा पानी एक साथ नहीं डालना है। इस पर बेटर होगा कि आप स्प्रे करके पानी डाल लें ताकि सभी पौधों में अच्छे से पानी फैल जाए और मिट्टी भी ज़्यादा गीला ना हो। मिट्टी अगर ज़्यादा गीला हो जाएगा तो इसका जो जड़ है वो ख़राब हो जाएगा, फिर आपका गेहूं का पौधा अच्छे से नहीं उगेगा। ये देखिए दोस्तों, पाँच दिन के बाद मेरा गेहूं का पौधा इतना बड़ा हो गया है। लगभग सात दिनों के बाद आप ये गेहूं का पौधे काट के जूस बनाने के लिए आप यूज़ कर सकते हो। इसको ऐसे काटना है, धीरे धीरे ऐसे पकड़ के, एक साथ पकड़ के और कैंची से आप काट लीजिए। पौधे काट जाने के बाद आप इस पर ऐसे फिर से स्प्रे कर दीजिए ताकि ये फिर से बढ़ जाए, तो आप नेक्स्ट टाइम फिर से यूज़ कर सकते हैं इसी को। तो दोस्तों मैंने अभी गेहूं का पौधा कलेक्ट कर लिया है जूस बनाने के लिए। तो अभी आपको दिखाएंगे कि कैसे इस पौधे से आप जूस निकालोगे।
इसको अच्छे से पानी से धो लेना है, दो तीन बार धो लेना है इसको अच्छे से पानी से। धोने के बाद इसको मिक्सी में पेस्ट करेंगे। मिक्सी में पेस्ट करने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा ताकि ये अच्छे से पेस्ट हो जाए। अभी देखिए मिक्सी में पेस्ट करने के बाद ये ऐसे हो गया है। अभी इसको अच्छे से साफ़ कपड़े से छान लेंगे इसका पानी, तो मेरा wheat grass juice एकदम तैयार हो जाएगा। ये छानिया जूस और ये जो एक्स्ट्रा पीस है इसको हम फेंक देंगे। देखिए कितना सुंदर कलर आया है इसका। तो गेहूं के जरे एकदम तैयार पीने के लिए। और दोस्तों एक बात आपको और भी बता दूं कि एक गेहूं के जूस एकदम मॉर्निंग में ही पीना है, यानी कि सुबह सुबह एकदम खाली पेट ये जूस लेना है आपको। आपको ये भी बता दूं दोस्तों कि wheat grass के जूस का इतने फ़ायदे होने का मेन कारण है इसके अंदर का क्लोरोफिल। ये क्लोरोफिल ही है जो आपको इतने सारे बीमारियों से लड़ने का ताकत देती है और आपके अंदर का सारा कचरा भी बाहर निकाल देते हैं। तो दोस्तों है ना ये wheat grass juice बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद। तो आप भी अपने घर पे ऐसे उगाइए wheat grass और उसके जूस बना के पीजिए ज़रूर। तो दोस्तों आज मेरा ये वीडियो आप सबको कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताइए मुझे। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और जो दोस्तों मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो उन लोगों के लिए मैं बताऊंगी कि आप ज़रूर मेरे वीडियो सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही और भी फ़ायदेमंद और मज़ेदार वीडियो आप भी देख सको। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मैं फिर से किसी दूसरे वीडियो के साथ आपके पास हाजिर हो जाऊंगी। तो तब तक के लिए बाय बाय, शुभ रात्रि एंड टेक केयर।